इस समय बजाएंगे शंख तो रूठेंगे देवता। शंख बजाने से पहले जान लीजिए उसके ज़रूरी नियम। नमस्कार, मैं हूं सिमरन और आप देख रहे हैं NEXT9spiritual। शंख हिंदू धर्म के पवित्र वाद्य यंत्रों में से एक है। धार्मिक और मांगलिक कार्यक्रमों की शुरुआत शंखनाद से ही की जाती है। जिस तरह भगवान कृष्ण को बांसुरी अति प्रिय है, वैसे ही भगवान विष्णु को शंख अति प्रिय है। शंख बजाने से नकारात्मकता दूर होती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। लेकिन शंख बजाने के कुछ नियम हैं जिनका ख्याल हमें ज़रूर रखना चाहिए। इन नियमों का पालन करके ही हम शंख की ध्वनि का लाभ ले सकते हैं। ये नियम क्या है, आइए इसके बारे में आपको विस्तार से बताते हैं। देखिए, सबसे पहले शंख को बजाने से पूर्व आपको उसे गंगा जल से अवश्य शुद्ध कर लेना चाहिए। वहीं आप घर के पूजा स्थल पर अगर शंख रखना चाहते हैं तो उसे हमेशा पूजा के लिए ही इस्तेमाल कीजिए, यानी कि इस शंख से आप भगवान का अभिषेक कीजिए। बजाने के लिए आप घर में एक अन्य शंख और रख सकते हैं, लेकिन इस बात का भी ख्याल रखें कि पूजा घर में एक ही शंख हो। बजाने वाले शंख को आप किसी अन्य शुद्ध स्थान में रखें। वहीं शंख के जरिए भगवान शिव और सूर्य देव पर जल अर्पित ना करें। इसके साथ आप विष्णु भगवान का जलाभिषेक शंख से कर सकते हैं। अगर आप शंख बजाते हैं तो उसे किसी दूसरे को भी नहीं देना चाहिए। शंख बजाने के लिए सबसे शुभ समय होता है प्रातःकाल और सूर्य ढलने से पहले का समय। वहीं पूजा वाले शंख में हमेशा आपको पानी भरकर रखना चाहिए। मान्यताओं के अनुसार आपको रात्रि के समय शंख नहीं बजाना चाहिए, इससे मानसिक समस्याएं पैदा हो सकती हैं। इससे मन अस्थिर होता है और अनजाने भय व्यक्ति के मन में घर कर जाते हैं। बजाने वाले पर भले ही इसका ज़्यादा फर्क ना पड़े, लेकिन अचानक से शंख की ध्वनि सुनकर अन्य लोग घबरा सकते हैं। साथ ही रात्रि में शंख बजाना स्वास्थ्य के लिए अच्छा भी नहीं माना जाता है। इसके साथ ही मान्यताएं ये भी कहती हैं कि रात्रि के समय शंख बजाने से देवताओं की नींद में खलल पड़ती है और देवी देवता हमसे रूठ जाते हैं। शंख में कुछ ऐसी ध्वनि तरंगें होती हैं जो ईश्वर तक पहुंचती है, यानी ईश्वर से हमें जोड़ती हैं। लेकिन रात्रि के समय देवताओं का शयन काल होता है, इसलिए रात्रि में शंख नहीं बजाना चाहिए। देवी देवता दिन के समय जागृत अवस्था में होते हैं, इसलिए दिन के समय शंखनाद से हम परम तत्व से जुड़ते हैं। अतः हमें दिन के वक्त ही शंखनाद करना चाहिए। अगर आप शंख से जुड़े नियमों का पालन करते हैं तो आपके जीवन के कई कष्टों को शंख की पवित्र ध्वनि दूर कर सकती है। आगे से जब भी आप शंखनाद कीजिए तो इन बातों का विशेष ध्यान रखिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही और जानकारियों के लिए आप देखते रहिए NEXT9spiritual। तब तक के लिए धन्यवाद।